हेलो गाईज मेरा नाम है केशव शर्मा आप देख रहे हैं टेक्समाइट यूट्यूब चैनल तो दोस्तो आज की सुड़े आपको शाओमी में यह थी के बारे में बताने वाला हूँ कि क्या उसका प्राइस होगा कब तक फोन इंडिया में लॉंच होगा या कब तक फोन लॉंच होगा तो इंडिया में एक देट भाईने बाद लॉंच हो जाएगा जब वो जैसे चाहिना में लॉंच होगा उसके बाद में दोस्तों आप उपने वीडियो को पसन आएगी तर वीडियो को लाइक करने चानल को सस्क्राइब करने वीडियो को अपने फेंड की साथ शेर भी कर लेना कर लेटे का जल्ले से स्टार्ट तो Xiaomi Mi A1 जो फोन था काफी अच्छा फोन था उदर आपको dual camera back में देखने को मिल गए थे और वहाँ पर आपको camera काफी अच्छे देखने को मिल गए थे फोन के अंदर बैट वहाँ पर आपको काफी कुछ कमिया देखने को मिली जो Mi A2 के अंदर improve होई पर वहाँ पर भी कुछ कमिया रहगी जो Mi A3 के अंदर आपकी improve होने को देखने को मिल जाएगी तो Mi A2 जाता उसके अंदर आपको वहाँ पर dual sim लगा सकते थे वहाँ पर आप memory card नहीं लगा सकते थे पर जो Mi A3 आएगा उसके अंदर आप hybrid sims load देख सकेंगे और phone आपको यहाँ पर सारे Android 1 के देखने को मिल गए थे जो Mi A1 था वो भी Mi A2 B और Mi A3 भी आपको Android 1 पर देखने को मिलेगा तो Mi A2 का यह successor हो जाएगा और यहाँ पर आपको काफी अच्छा है phone देखने को मिलेगा आप मैं बता तो आपको phone की display के बारे में यहाँ पर आपको 6.15 इंचेस की Full HD Plus की display देखने को मिल जाएगी camera की बात करते हैं back में आपको triple camera देखने को मिलेगे 12 plus 5 plus 2 के या फिर 20 plus 5 plus 2 के तो यह इन दोनों में से कोई एक setup आपको देखने को मिलेगा और back में triple camera आपको देखने को मिल जाएगे front camera की बात करते हैं आपको 25 megapixel का AI वाला camera देखने को मिल जाएगा phone की battery की बात करते हैं 3700 से लेके 4000 के बीच में phone की आपको battery देखने को मिलेगी क्योंकि Mi A2 की battery काफी कम देखने को मिली थी तो इधर आपकी battery इंप्रूफ करी जाएगी और यहाँ पे आपको phone की बात करते है 5G होगा या नहीं होगा तो phone आपका 5G नहीं होगा और बात करते है phone के price की तो phone का price यहाँ पे आपको 13K एक राउंड देखने को मिल जाएगा phone आपको stock Android देखने को मिल जाएगा pie out of the box देखने को मिल जाएगा launch की बात करते हैं तो launch phone आपका March ये April के बीच में हो जाएगा और इंडिया के अंदर वही आपके डेड़ या दो महीने बाद इंडिया में phone आ जाएगा तो दोस्तो ये थी वीडियो अगर वीडियो पसंद आई तो और वीडियो को लाइक करो चैनल को सुस्क्राइब करो वीडियो अपने फ्रेंड के साथ शेयर भी कर लो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक लिए बाबाई